स्वागत है आपका आपके अपने यूटीब चैनल एड्वोकेट डीप लिगल हप में आज के इस वीडियो में हम आपके मेंटेनिंस सम्बदित कुछ डाउट्स क्लियर करेंगे इसके पहले एक वीडियो अप्लोड हुआ था जिसमें की बताये गया था कि अगर आपके उपर धारा 498-A का केस हुआ है तो सरकारी वकील आपसे कौन-कौन से कोश्चन पूछ सकते है इसी वीडियो के नीचे एक कमेंट आया था किसी सब्सक्राइबर का उनका ये डाउड था कि जो धारा 498 है ये धन की सम्बंदित लेन दिन से सम्बंदित है इनका कहने का मतलब सायद ये था कि जब दहेज की मांग की जाती है तब धारा 498 का यूज किया जाता है तो आपकी जानकारी के लिए ये क्लियर कर दें कि धारा 498 एक हरेलू प्रताड़ना से संबंदित है और इसमें सारेरिक और मानसिक दोनों तरह के प्रताड़ना को समिलित किया जाता है ये प्रताड़ना जरूरी नहीं है केवल दहेज से ही संबंदित हो ये किसी भी रूप में हो सकती है ये जरूरी नहीं है कि किसी भी महिला को घर में केवल दहेज के लिए ही प्रताड़ित किया जाता है और भी बहुत सारे वीजन होते हैं जिसकी वज़ा से एक महिला उसके सस तुराल में प्रतारित की जाती है और ये जो घरेलू प्रतारणा की बात करती है ये उन सारे प्रतारणाओं की बात करती है तो जब भी आपके उपर 1498 में एक केस लगा हूं तो ये जरूरी नहीं होता कि आपने दहेज की मांग की है इसलिए ये केस आपके उपर लगाया गय और यह आरोप सिध्धोंने के पहले ही कैसे भरण पोशन का आदेश दिया जा सकता है तो सबसे पहले तो जो भरण पोशन की बात होती है वो किवल घरेलू प्रतार्णा किवल 498 एक केस में ही नहीं होती कोई भी पत्नी भरण पोशन की हकदार है इसके लिए बहुत सारे कारण बताए गए है जिसकी जब एक पत्नी भरण पोशन की हकदार होती है और बहुत सारे ऐसे भी बातें बताए गई हैं ऐसे भी तत्थि उसमें बताए गए हैं कि जब एक पत्नी भरण पोशन की हकदार न की हगदार होगी और कब एक पत्नी मेंटेनस की हगदार नहीं होगी मेंटेनस देना ये मेंटेनस की जुधारा थी ये हमारे लौ में इसलिए लाई गई क्योंकि ये महसूस किया जाने लगा कि बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनके साथ बहुत गलत होता है और वो इस लायक लगर मिंटेन साथ भी नहीं होती है की वो अपनी जरुरत की ऑशत्ताओं को पूरा कर सके खुद से और जब भी किसी महिला की शादी होती है तो उसके पती का ये दायत वो होता है कि वो अपनी पत्नी का भरन पोशन करें ऐसे में अगर पती पत्नी के बीच में किसी भी तरह का कोई केस चल रहा है और ये जरूरी नहीं है कि सारे केस जूठे ही हो बहुत सारे ऐसे केस होते हैं जो कि सही भी होते हैं आज के टाइम में हमारे यहां मिस्यूज होने लगा है कुछ धाराओं का जबकि ऐसा पहले नहीं था। इन धाराओं को बनाने का मकसद की वल यह था कि जिनके साथ न्याय हो रहा है उन्हें न्याय दिलाए जा सके। अब न्याय के अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि जो महिलाएं खुद से उनकी कोई आई नहीं है उनके पास कोई भी ऐसा साधर नहीं है जिससे कि वो अपना भरन पोशन खुद कर सकें तो ऐसे में अगर उसके पती के द्वारा उसे छोड़ दिया जाए और उसे भरन पो किसी भी महिला के साथ होने वाले अन्याय को बचाने के लिए बनाई गई है जिससे कि वो महिला अपना भरन पोशन कर सकें कोई केस चल रहा है पती पती के बीच में वो केस सही है या गलत है इसका फैसला तो बाद में होगा लेकिन क्या तब तक कोई भी महिला बिना भरन प व्यक्ति के पास भरन पोशन तो बच्चे का भी दिया जाता है माता-पिता का भी दिया जाता है अगर घर में बहन है जो कि अविवाहित है तो उसके लिए भी दिया जाएगा अपनी पत्नी के लिए भी दिया जाएगा तो कोई भी व्यक्ति अपनी आवसक्ताओं को जो जु तो जब तक case पूरा नहीं हो जाता तब तक किसी भी व्यक्ति का आप भरण पोशन नहीं रोग सकते इसलिए बहुत सारे ऐसे cases होते हैं जिसमें court आदेश पारित कर देता है भरण पोशन के लिए जिससे किसी के भी साथ होने वाले अन्याय से उसे बचाया जा सके अगर आपको लगता है कि जो भरण पोशन का आदेश दिया गया है ये गलत है तो आप इसके लिए आप अदालत का दरवाजा आपके लिए खुला हुआ है आप फिर से उसे खट-कटा सकते हैं और आप अपने अधिकारों की मांग वहां से कर सकते हैं उमीद करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपके समझ में आ गई होगी और आपके जो डाउट थे वो क्लियर हो गया होगे वीडियो को लाज तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद